Taxonomy and Ecology of American Bollworm. American bollworm is a serious pest of cotton crop. अगर हम इस पेस्ट की Taxonomy की बात करें तो they belong to phylum Arthropoda, their class is Insecta, order Lepidoptera, genus Helicoverpa and their species is Helicoverpa armigera. अगर हम इसकी डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो it is distributed in Pakistan, ख़ासतौर पर जो कॉटन ग्रोइंग एरियाज हैं वहाँ पे ये कॉमन है। उसके अलावा central and southern Europe, temperate Asia and Africa, इन तमाम रीजन्स के अंदर ये पेस्ट मौजूद है। उसके अलावा अगर हम इसकी बॉडी साइज की बात करें तो their body length varies between 12 to 20 millimetre और इसका जो विंग स्पैन है वो 30 से 40 मिलीमीटर तक हो सकता है। उसके अलावा four wings are yellowish to orange in female and greenish to grey in male, यानी मेल फीमेल जो है उनके अंदर जो फेयर विंग के फोर विंग की जो कलरेशन है वो वेरी कर रही होती है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये कॉटन का बॉल है और उसके अंदर ये इस तरीके से होल बनाता है और इसके जो इंटरनल कंटेंट्स हैं उसके ऊपर ये फीड करते हैं। इस तस्वीर के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे मेल और फीमेल का डिफरेंस जो है वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। अगर हम इसके लाइफ साइकिल की बात करें तो जो अडल्ट्स हैं lay eggs singly on tender plant, जो फीमेल है जो यंग शूट्स होती हैं उनके ऊपर अपने एग ले करते हैं। एग्स की हैचिंग होती है, हैचिंग के बाद इससे लार्वी बनते हैं। After hatching young larvae feed on the foliage, यानी शुरू शुरू के अंदर जो यंग लार्वी होते हैं, जो पत्ते हैं, जो यंग लीव्स हैं उनके ऊपर फीड करते रहते हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद bore into the ball and feed on them with its body hanging outside. इनका फीडिंग स्टाइल यूनिक है कि शुरू शुरू के अंदर इसकी जो पहली स्टेजेस हैं वो पत्ते के ऊपर फीड करते हैं, यंग लीव्स के ऊपर फीड करते हैं, लेकिन उसके बाद ये जैसे ही बॉल बनता है तो ये बॉल के अंदर सुराख करते हैं और उस बॉल के अंदर जो कंटेंट्स हैं उसके ऊपर ये फीड करते रहते हैं, लेकिन इसकी जो बॉडी है वो बाहर की तरफ हैंग कर रही होती है, यानी वाज़े तौर पर ये नजर आ रहा होता है। ये American Bollworm, क्योंकि बॉलवॉर्म की बहुत सारी किस्में हैं, उसके अंदर पिंक बॉलवॉर्म भी आता है जिसके अटैक को हम जब ऑब्जर्व करते हैं तो उसके अंदर जो इसके लार्वी है वो बोर करके बॉल के अंदर चला जाता है, लेकिन अमेरिकन बॉलवर्म के अंदर ऐसा नहीं होता, ये अंदर फीड करता रहता है लेकिन इसके बॉडी का काफ़ी हिस्सा बॉल के बाहर मौजूद होता है। उसके बाद ये नेक्स्ट स्टेज के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं जिसको हम प्यूपी बोलते हैं। Larvae full fed then come out of the ball and pupate in the soil, यानी जब मुकम्मल तौर पर ये फीड कर चुके होते हैं बॉल के ऊपर तो उसके बाद ये बॉल से बाहर आ जाते हैं और इसकी जो प्यूपेशन है वो ज़मीन के अंदर, सॉइल के अंदर मौजूद होती है। Pupae is dark brown with sharp spine at the posterior end, और अल्टीमेटली ये जो पीपी है ये अडल्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। और तकरीबन there are eight generations of this pest in a year, एक साल के अंदर आठ जनरेशंस इसकी हो सकती हैं। तो अडल्ट्स एग ले करते हैं, एग्स जो है उससे लार्वी बनते हैं। अर्ली जो लार्वल कंडीशंस हैं वो पत्तों के ऊपर, यंग लीव्स के ऊपर फीड करते हैं। उसके बाद जैसे ही बॉल फॉर्मेशन स्टार्ट होती है तो ये बॉल के अंदर बोर बना के उसके अंदर वाले जो कंटेंट्स हैं उसके ऊपर फीड करते हैं और उसको बुरी तरीके से डैमेज करते हैं। इसकी बॉडी बाहर हैंग कर रही होती है और जब ये मुकम्मल तौर पर फीड कर लेते हैं फिर ये बॉल से बाहर आ जाते हैं और इनकी प्यूपेशन ज़मीन के अंदर होती है और बाद में ये प्यूपा अडल्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। अब इनका जो कैटरपिलर है वो पॉलीफेगस है, वो फोलिएज के ऊपर भी फीड करता है, वो कॉटन बॉल के ऊपर भी फीड करता है। यहाँ पे अगर हम देखें तो इस कॉटन बॉल के अंदर ये इन्होंने एक बोर बनाया हुआ है और ये फीडिंग कर रहे हैं। उसके अलावा ये जो पौधे की जो यील्ड है उसको बुरी तरीके से मुतासर करते हैं। उसके अलावा इनके अटैक की वजह से जो बॉल है उसके अंदर प्रोमिनेंट होल नजर आ रहा होता है। अब ये देखा गया है कि अगर कॉटन क्रॉप के गिर्द ओकरा, कैस्टर या मूंग ये क्रॉप्स लगाई जाएं तो कॉटन के ऊपर अटैक बढ़ जाता है, क्योंकि ये क्रॉप्स जो है इसके रेजरवायर कंसीडर की जाती हैं। तो इस वजह से ये रिकमेंड किया जाता है कि करीबी इलाकों के अंदर इन जो क्रॉप्स हैं उनको ना लगाया जाए। उसके अलावा avoid growing of American cotton in the field, क्योंकि ये अमेरिकन कॉटन के ऊपर फीड करता है तो अमेरिकन कॉटन अगर नहीं लगाएंगे तो इसका अटैक कम होगा। उसके अलावा इसको कंट्रोल करने के लिए हम पैरासिटिक वास्प यूज करते हैं जो कि एक नेचुरल एनिमी है। उसके अलावा पेस्टिसाइड को का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है कॉटन के अंदर, जिससे जो नेचुरल प्रेडेटर्स की पॉपुलेशन को भी काफ़ी नुकसान पहुंचता है।